गुद मॉनिंग प्यारे बच्चों, मैं हूँ आपके एजुकेटर पुर्णिमा और हम करेंगे वाक्षीट नमबर फाइफ सब्जेक्ट आपका हिंदी है, कक्षे आपकी आठ्वी है और आज डेट है आठ अक्तुबर बच्चों, आज इस कारिया पत्रक में हम अपने पाठ्ट्य पुस्तक वसंत के तीसरे पाठ, बसकी यात्रा का प्रथम भाग पढ़ने जा रहे हैं स्टुडेंट्स इतनी मजेदार यह पाठ है इसको हम लाइब में पढ़ेंगे कल मैं इस चेप्टर को पूरा पढ़ रही थी आपकी बुक से तो मुझे इतनी हसी आ रही थी इसको पढ़के जब आप इसको पढ़ेंगे तो आपको बहुत मजाएगा पढ़ने में जिस तर आप बातों को सीधे सीधे नहीं कहते हैं बलकि उसे इस परकार घुमा फिरा कर कहते हैं कि सामने वाले को बुरा भी ने लगे और हमारी बातों को भी वैस समझ जाए इस पार्ट में भी लेखक वेंग का प्रियोग करते हैं भारत की सारुजनिक परिवेहन विवस्ता पर ग आज मित्रों ने तैकिया कि शाम चार बजे की बस से चले पन्ना से इस कंपनी की बस सत्तना के लिए घंटे भर बाद मिलती है जो जबलपुर की ट्रेन मिला देती है सुबह घर पहुंच जाएंगे हम मेंसे दो को सुबह काम पर हाजिर होना था इसलिए वापसी का यही रा इतनी खस्ता थी कि सारे अंधुरन कर देती है वह ऐसा होगा अंधुरन सविन्या वाग्या अंधुरन लेखक जब आप इस चेप्टर को पढ़ेंगे तो कहते हैं कि हमें यह नहीं पता था बस जो है उसके सारे पुर्जे हिल रहे होते हैं ठीके जम आप पढ़ोगे तो ब बहुत सारे निशान थे लोग इसलिए इससे सफर नहीं करना चाहते थे कि विर्ध वस्ता से में इसमें कस्ट होगा यह बस पूजा के योग्ये थी उस पर सवार कैसे हुआ जा सकता है तो यह एक वैंग किया उन्होंने कि वह इतनी पुरानी बस में कोई क्यों ट्रेवल कर जाएगा क्यों जाएगा अब शब्द आपको याद करने हाजर का मतलब होता है मुज़ूद या उपस्ते डाकिन का मतलब डाकु शब्द का इस त्रिली ग्रूप व्योवर्द बढ़ी आयो वर्धा वस्ता बुढ़ापा ठीक है तो चली कोशिंस करते हैं लेकिक निबस से अपनी कलपना से अपने घर पड़ी किसी पुरानी चीज को देखते हैं मज़ा की लहजे में उसे होने वाली बात्चीत को लिखना है तो मैं अपनी बात्चीत то heute नहीं लिख रही हूँ लेकिन यहाप मेरी मेरे मेरे घर मेया kayak मेरे आयगा धर मेरे खर इतनी चमत्यारी है कि आपको पुराने समय में वापस ले जा सकती है। और भविशे में लिजाने के लिए बस आपको इसका सर थप थपाना पड़ीगा। यह कई बार होता है हमारी जो क्रोग होता है तो ऐसे क्लोग सुखता है वो कई बर चलने लगता है अगर उसको मार दो तो है ना, ऐसा होता है तो इसे फरकार कि इसी परकार का आपको कोई कुर्सी लिख देना है कुर्सी जुला जुलाती है, बहुत पुरानी है इस तरीके से आपको लिखना भी है ठेके students, thank you, have a nice day May God bless you